जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, शुक्र ग्रह जो है वो हमारे प्रेम, रोमांस, भोग विलास, सौंदर्य, फ़ैशन डिज़ाइनिंग के कारक ग्रह हैं। साथ में कला से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं, वैवाहिक सुख जो होता है, ये भी शुक्र ग्रह के अंदर ही आता है, यानी शुक्र ग्रह इनके भी कारक ग्रह हैं। और शुक्र ग्रह का जो एक राशि में रहने की जो अवधि होती है वो लगभग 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 तेईस दिन की होती है। यानी एक राशि में शुक्र तेईस दिनों तक रहते हैं, उसके बाद वो राशि परिवर्तित कर लेते हैं। यानी ये भी तीव्र गति से चलने वाले ग्रह हैं। अब शुक्र को विवाह के लिए भी सबसे प्रमुख ग्रह माना जाता है। साथ ही किसी पुरुष की जन्म कुंडली में महिला का कारक ये होता है। धन और विलासिता भी ये देता है और विलासिता से जुड़ी खरीदारी भी कराता है और सुख सुविधाएँ जो भोग विलास की चीज़ें होती है ना, उनकी जो महँगी वस्तुएँ होती हैं, जो लग्जरी चीज़ों में आती हैं, उनका स्वामित्व भी शुक्र ग्रह को प्राप्त है। अब ऐसा ग्रह जब राशि बदलता है और आपके शुभ अशुभ किस भाव में बैठता है तो वो स्थितियों को पूरी तरह से बदल देता है। अब तेरह जुलाई से शुक्र का राशि परिवर्तन होगा और ये राशि परिवर्तन सात जुलाई तक रहेगा, यानी तेरह जुलाई से सात जुलाई तक शुक्र जो है वो बुध की राशि मिथुन राशि में विराजमान होंगे। कुछ दिन बुध इनके साथ रहेंगे, लेकिन बुध भी फिर राशि परिवर्तित कर जाएँगे। और यहाँ इनका जो राशि परिवर्तन होगा, ये कुंभ राशि के लोगों के लिए बहुत अधिक उत्तम रिज़ल्ट देने वाला साबित होने वाला है। कुंभ राशि के जातकों के लिए शुक्र का ये राशि परिवर्तन धन आगमन के रास्ते खोलने वाला है और भी बहुत कुछ देगा। तो क्या कुछ वो लाभ मिलेगा, ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लोगों के लिए पहले आप शुक्र को देखें कि ये दो महत्वपूर्ण भावों के स्वामी हैं। चौथा भाव जो आराम का होता है, माता का होता है, परिवार का होता है और साथ में विलासिता का भी होता है। दूसरा है नौवां भाव जो कि आपके भाग्य को दिखाता है, आपके धर्म के भाव का भी स्वामी है। चौथे और नवम भाव का जो स्वामी होता है उसको योग कारक ग्रह कहते हैं। तो शुक्र आपके लिए योग कारक ग्रह हो गए। और अभी कहाँ जा रहे हैं? आपके पंचम भाव में। पंचम भाव में शुक्र का ये गोचर होगा, जो कि प्रेम, शिक्षा, संतान, बुद्धि, इन सभी चीज़ों के कारक है, जो पंचम भाव है। अब यहाँ शुक्र का आना आपके लिए कई तरह की योजनाओं को बनाएगा, कई तरह की योजनाओं को सफल कराने वाला होगा। एक तो इस राशि के लोगों के लिए आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी होने वाली है।
और करियर में सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। आपकी आय के आगमन में वृद्धि होनी तय है। इस दौरान आपके बॉस के साथ और आपके वरिष्ठों के साथ भी आपके संबंध बहुत अच्छे रहेंगे रहेंगे। आप अच्छी बॉन्डिंग बनाकर चलेंगे। और क्योंकि शुक्र आए हैं यहाँ तो हर किसी के साथ बड़े प्रेम पूर्वक आप बात करेंगे, ताकि आपके संबंध अच्छे रहें। आपको पता होगा कि आप जब संबंध अच्छे बनाकर चलेंगे, तभी आपके काम अच्छे से चल सकते हैं। और इसी चीज़ के चलते शुक्र आपकी सहायता करेंगे। आपको उन लोगों का सहयोग भी प्राप्त होगा। नौकरी पेशा लोगों को भी इस गोचर की अवधि में बड़ी सफलता हाथ लग सकती है। आपके काम में भाग्य तो साथ देगा ही, और उसके साथ आपको सफलता भी प्राप्त होगी। भाग्य साथ देगा, भाग्य के स्वामी हैं। व्यक्तिगत जीवन की यदि बात करें तो जो जातक प्रेम संबंध में है, उनके रिश्तों में नजदीकियाँ बढ़ सकती हैं। और जो जातक अकेले जीवन व्यतीत कर रहे हैं, सिंगल है अभी, या फिर आप एक तरफा प्रेम से जुड़े हैं तो उनके लिए भी ये अवधि अनुकूल साबित हो सकती है। लेकिन प्रबल संभावनाएँ ये बनी हुई हैं कि रिश्ते की शुरुआत हो सकती है। या तो आप किसी रिश्ते में प्रवेश कर सकते हैं, प्रेम विवाह हो सकता है, या फिर अरेंज मैरिज भी हो सकती है, लेकिन रिश्ते में प्रवेश करने का समय अब समझिए आ चुका है। आप इस दौरान अपने बच्चों को ऐसी चीज़ों को समझा सकते हैं जो उनके जीवन में बहुत काम आने वाले हैं। बच्चों को आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट के कारण आप सम्मानित किए जा सकते हैं। बच्चों की तरफ़ वजह से आपको सम्मानित किया जाएगा, जो आपके लिए एक बड़े गर्व की बात होगी। आप में से कुछ जातकों को शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है नए मेहमान के आने का, यानी आपके लिए संतान के आने का योग भी बना हुआ है, संतान प्राप्ति का योग भी बना हुआ है। जो छात्र पढ़ाई कर रहे हैं, हायर एजुकेशन के लिए आगे पढ़ना चाहते हैं, योजना बना रहे हैं, अपने सपनों के इंस्टीट्यूट कॉलेज में अध्ययन करने का अवसर उनको प्राप्त होगा, उनकी ये इच्छा भी पूरी होगी। और अगर हम पेशेवर रूप से देखें, कामकाजी जीवन से देखें, तो आप अपने व्यवसाय के विस्तार और वृद्धि के लिए कोई बड़ा निवेश करने की योजना बना सकते हैं। समय तो प्रबल है, समय आपके लिए प्रबल है शुक्र की दृष्टि से 13 जुलाई से, और अवधि भी अच्छी 13 जुलाई से प्रबल समय से लाभ भी मिलेगा।
सकारात्मक फल की प्राप्ति होगी। आर्थिक दृष्टिकोण से भी ये अवधि अनुकूल होने वाली है। इस दौरान आप एक से ज़्यादा स्रोतों से कमाई कर सकते हैं। आपकी कमाई के स्रोत बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। नौकरी पेशा जातकों की छवि उनके बॉस के सामने सुधरने वाली है। आपके जो बॉस हैं, आपके जो अधिकारी हैं, आपके जो वरिष्ठ हैं, उनकी नज़रों में आप दिखाई देंगे, उनकी नज़रों में आपकी इमेज अच्छी बनेगी। और इंसान इमेज अच्छा बनाने के लिए ऑफ़िस में बहुत कुछ करता है। तो आपकी इमेज जो है वो अच्छी होने वाली है। बस अपनी इस छवि को इस तरह ही बरकरार रखें, काम पर ज़्यादा फोकस दें, काम पर ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि ये आपके कार्यक्षेत्र में, आपके पेशेवर जीवन में कई तरह की सफलताएँ लेकर आ सकता है। शुक्र, जैसा कि कहा, प्रेम के कारक ग्रह भी हैं, शुक्र लग्जरी चीज़ों के कारक ग्रह भी हैं, तो आपका मन ऐसी ऐसी चीज़ों की तरफ़ भी यहाँ जा सकता है जो लग्जरियस चीज़ें हैं। घर में कोई ऐसी लग्जरी चीज़ों की खरीदारी करनी हो, रेनोवेट का काम कराना हो, अच्छा सौंदर्य प्रेमी आप होंगे इस समय, किसी ऐसी चीज़ों में हिस्सेदारी ले सकते हैं जहाँ कलात्मक चीज़ें हों, रचनात्मक चीज़ें हों, कोई नृत्य वगैरह हो, नाट्य प्रस्तुति के कार्य हों, तो ऐसी चीज़ों से भी आपका जुड़ने का बहुत अधिक मन हो सकता है। आप प्रेरित हो सकते हैं ऐसी चीज़ों से। और साथ में कुछ ऐसी चीज़ें आप पढ़ना चाहेंगे, उपन्यास पढ़ लिया या कोई ऐसी बुक आपने पढ़ी, तो ऐसी चीज़ों की तरफ़ आपका ध्यान रहेगा जो मन को शांति देने वाला भी रहेगा। तो कुल मिलाकर देखें तो शुक्र का गोचर आपके लिए अच्छा बना हुआ है। ऐसी कोई चीज़ नहीं दिखाई दे रही है जो शुक्र आपको नेगेटिव देने वाले हों, इसलिए पॉजिटिव है शुक्र आपके लिए। और जब शुक्र पूरी तरह से पॉजिटिव है तो उसका लाभ आपको ज़रूर लेना चाहिए। उपाय की बात करें तो उपाय के तौर पर देखिए, शुक्र को प्रसन्न करने का एक ही चीज़ होता है, छोटी कन्याओं को कुछ भी उपहार स्वरूप दे देना और सफ़ेद चीज़ दान कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। दही, मिठाई, दूध, जो जरूरतमंद कन्याएँ हैं उनको आप ऐसी चीज़ें दे सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।